Welcome students, SSC की ओर से एक नया नोटिफिकेशन 4 मार्च को अपलोड किया गया है उनकी वेबसाइट पे। उनकी वेबसाइट का लिंक है S S C dot N I C dot in. ये लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, आप वहां से जाकर के उनकी वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं। क्या नोटिफिकेशन है, किस पोस्ट के रिगार्डिंग है, ये इस वीडियो में हम पूरा इन डेप्थ डिस्कस, डिस्कस करेंगे और आपको एक एक पॉइंट पे मैं बताऊंगा कि जो फॉर्म आया है उसको कैसे भरना है स्क्रीनशॉट के साथ। चलिए देखते हैं कि वो क्या नोटिफिकेशन उन्होंने अपलोड किया है। 4 मार्च को Sub Inspector की पोस्ट के लिए नोटिफिकेशन अपलोड किया गया है, जो कि दिल्ली पुलिस और सेंट्रल आर्म पुलिस फोर्स यानी कि CAPF में होनी है। 4 तारीख से ही इसका, अ, जो online पोर्टल है खुल चुका है, आप फॉर्म को जाकर के भर सकते हैं। और ये फॉर्म की लास्ट डेट होगी आपकी 28 मार्च 2024 तक। 4 मार्च से ओपन है, 28 मार्च तक इसकी लास्ट डेट है। और आप इस फॉर्म के लिए जो पेमेंट है, लास्ट डेट है पेमेंट के लिए, वो रखी गई है 29 मार्च 2024। जो इस एग्ज़ाम का कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा उसका शेड्यूल किया गया है नाइन्थ, टेंथ, थर्टीन्थ मई को। इन तीनों दिन में से आपका एग्ज़ाम किसी भी दिन हो सकता है, अलग-अलग डेट पे। ठीक है, आगे देखते हैं कुछ और जानकारी। जो आपका Sub Inspector की पोस्ट है जो CAPF में आपको मिलेगी, उसकी सैलरी आपकी 35,400 से लेकर के 1,12,400 के बीच में रहेगी। ठीक, और दिल्ली पुलिस में भी सेम आपका लेवल, अ, लेवल 6 के अकॉर्डिंग जो, अ, पेमेंट है 35,400 से लेकर 1,12,400 के बीच में रहेगी। ठीक, तो इसके लिए कितनी पोस्ट आई है, क्या आया है, ये हम आगे देखते हैं इस वीडियो में। जो पोस्टें आई हैं वो पूरी पूरी Sub Inspector जो दिल्ली के लिए आई है एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस पोस्ट है टोटल, जिसमें अलग-अलग अनरिजर्व के लिए 45, एक्स सर्विसमैन के लिए 3, उसके बाद डिपार्टमेंटल कैंडिडेट के लिए 5, इस प्रकार से पूरा जो Total Post है जो कि दिल्ली पुलिस मेल के लिए रहेगी, मेल बहुत इंपॉर्टेंट, मेल के लिए वो है 125 और फीमेल के लिए कितनी है 61। मेल के लिए है फोर्टी, वन ट्वेंटी फाइव और फीमेल के लिए है 61 पोस्ट। ठीक है, Sub Inspector जो CAPF में है उसकी टोटल वैकेंसी जो है वो आई है 4001। कितनी है ग्रैंड टोटल वैकेंसी जो है 4001। तो आपको दिल्ली पुलिस में अगर आपको इंटरेस्ट है एग्ज़ाम में तो आप 125 पोस्ट मेल के लिए है, 61 पोस्ट फीमेल के लिए है। आगे 4001 पोस्ट CAPF में आपको देखने के लिए मिलेगी। ठीक है, अब इस पोस्ट को भरने के लिए जो नॉर्मल क्राइटेरिया है आपका, क्या-क्या रहना चाहिए आपके पास, आप इंडिया के सिटीज़न रहना चाहिए, ठीक है, नेपाल के सिटीज़न रहना चाहिए, भूटान के रहना चाहिए, ये सारे क्लॉज है। और जो इसमें आप, आपको ग्रेजुएशन मांगा है, क्वालिफिकेशन आपका मिनिमम ग्रेजुएशन होना चाहिए। जो आपका क्वालिफिकेशन है, आप इस पोस्ट को तभी भर पाएंगे जब आप ग्रेजुएट हैं, ठीक है। अलग-अलग पोस्ट अलग-अलग आप देख लिए, देख लिए होंगे अभी पिछले वाले स्लाइड में कि किस हिसाब से पोस्ट डिवाइड की गई है। S C, S T, O B C, E W S सबको, सबके लिए पोस्ट है, अनरिजर्व सबके लिए पोस्ट है। Total Post 125 है, मेल के लिए 61 है, फीमेल के लिए दिल्ली पुलिस में एसआई में और CAPF में टोटल 4001 पोस्ट आई है, ठीक है। इसका सिलेबस थोड़ा सा मैं आपको दिखाना चाहूँगा। जो इसका सिलेबस रहेगा, ये जो एग्ज़ाम है दो पेपर में कंडक्ट कराया जाएगा, पेपर 1 और पेपर 2। पेपर 1 का syllabus general intelligence and reasoning है, जो कि 50 मार्क्स का है और उसमें 50 क्वेश्चंस आपको दिए जाएंगे, ठीक, यानी कि एक मार्क्स एक क्वेश्चन के लिए अलॉटेड है। दूसरा जो उसका सिलेबस का पार्ट है जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस, उसमें भी 50 क्वेश्चन और 50 मार्क्स के लिए रहेंगे। उसके बाद quantitative aptitude 50 question 50 marks, English comprehension 50 question 50 marks. और ये पेपर जो रहेगा आपका पेपर 1, वो पूरा 2 घंटे का रहेगा। पेपर 2 जो रहेगा वो इंग्लिश लैंग्वेज और कॉम्प्रिहेंशन में रहेगा, जिसमें 200 क्वेश्चन और 200 मार्क्स के लिए ये पेपर आपको रहेगा, 2 घंटे आपको दिए जाएंगे, ठीक है। इसमें आपको नेगेटिव मार्किंग भी रहेगी। पेपर 1 पेपर 2 में कितनी नेगेटिव मार्किंग है तो इसमें दे दिया है 0.25 मार्क्स की नेगेटिव मार्किंग है, ठीक है, यानी कि 1/4 आपको नेगेटिव मार्किंग का इसमें आपको फेस करना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि इसके सिलेबस पे एक डिटेल्ड वीडियो आपको मिले तो आप कमेंट में बता सकते हैं, मैं एक डिटेल्ड वीडियो आपको सिलेबस में अवेलेबल करवा दूंगा, ठीक है। ये सिलेबस का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। अब इसके बाद हम जब आगे आते हैं, ये फॉर्म को कैसे भरना है, इस फॉर्म को भरने की जो प्रक्रिया है, आपको केवल एक बार रजिस्ट्रेशन करना है, वन टाइम रजिस्ट्रेशन, किसमें, SSC की वेबसाइट पे। उस SSC की वेबसाइट का लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, आप वहां से जाकर के उस लिंक पे जो मैं स्टेप्स अभी बता रहा हूं उसको फॉलो करके आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, ठीक है। अब आपको एक और बात मैं बता देता हूँ कि इस जो ये टेले, telegram पे हमारा ग्रुप है उसमें ये पूरा पूरा pdf आपको मिल जाएगा, ये पूरा स्क्रीनशॉट के साथ मिल जाएगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं उस telegram ग्रुप को ज्वाइन करके। आइए देखते हैं कैसे आप अपने फॉर्म को कंप्लीट भर सकते हैं। तो जब आप रजिस्ट्रेशन में क्लिक करेंगे, जैसे ही आपने क्लिक किया फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन में, तो आपको कुछ इस टाइप का पेज दिखेगा जहाँ पर आपको सबसे पहले लिखा होगा आपकी पर्सनल डिटेल। आपको पर्सनल डिटेल में आपको क्या-क्या भरना है कि क्या आपके पास आधार कार्ड है, आधार कार्ड का आपको नंबर भरना है, या फिर अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो सेकंड पॉइंट में आपको मिल जाएगा कि किस टाइप का आइडेंटिफिकेशन आपके पास है, यानी कि आपका पैन कार्ड डाल सकते हैं आप वहाँ पर, राशन कार्ड डाल सकते हैं आप वहाँ पर, वोटर आईडी कार्ड डाल सकते हैं आप वहाँ पर, ठीक है। उसके बाद जो भी आप वहाँ पर कार्ड डिटेल्स डालेंगे, फॉर एग्जांपल अगर आप पेन डाल देते हैं अपना, तो अगले नाम, अगले जो स्लाइडर है वहाँ पर आपको उसका नंबर डालना पड़ेगा, करेक्ट। अब जो भी आपके Aadhaar card, PAN card, ration card पे आपका नाम लिखा हुआ है, वो नाम आपको थर्ड कॉलम में भरना पड़ेगा, थर्ड सेक्शन में आपको वो नाम भरना पड़ेगा, ठीक है। अब अगर आपका नाम एक ही है, मतलब कहाँ पर जो आपकी ट्वेल्थ की मार्कशीट है या टेंथ की मार्कशीट है और आपका आधार कार्ड में नाम एक ही है, तो आप उसको यहाँ पर दो बार वही नाम भर सकते हैं। अगर नहीं है तो यहाँ पर जो आपका नाम है कैंडिडेट का, वो यहाँ पर आपको भरना है, ठीक है। उसके बाद क्या है, आपने क्या अपना नाम चेंज किया हुआ है कभी, ये आपको SSC वाले पूछेंगे। आपने अगर नहीं किया हो, जो कि मोस्ट ऑफ 99% जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने नहीं किया हुआ है, तो आपने यहाँ पर नो भरना है। अगर आपने कभी किया है तो आप इसमें येस भरेंगे और यहाँ पर अपना नाम भरेंगे। अगला आपको पूछेगा आपका जेंडर क्या है, आप अपना जेंडर यहाँ पर स्पेसिफाई करेंगे, फिर उसी को आप यहाँ पर अगले स्लाइड में वेरीफाई करेंगे। आपका डेट ऑफ बर्थ पूछेगा सिक्स नंबर पे, आपको अपना डेट ऑफ बर्थ भरना है। जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ रहेगा, डेट ऑफ बर्थ का जो फॉर्मेट है वो डेट, मंथ और ईयर के फॉर्म में रहेगा। जैसे ट्वेंटी सेवेंथ जून 1996 या फिफ्थ मार्च 2003 इस फॉर्म में रहेगा, ठीक है। अब मंथ को यहाँ पर जो मैंने वर्ड के फॉर्म में लिख दिया है, आप इसको 26, 27, 6 कर लेंगे, 25, 3 कर लेंगे, जिस भी जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है उस हिसाब से। अगले स्लाइडर में आपको आपके फादर का नाम पूछेगा, आपको आपके फादर का नाम भरना है, उसी को वेरीफाई करना है, ठीक है। जो आप ऊपर लिखेंगे नीचे आपको वही भरना है। फिर आपका मदर का नाम पूछेगा, आपको आपके मदर का नाम भरना है, ठीक। उसके बाद आपके टेंथ का आपने कितना परसेंट लाया, कहाँ से लाया, कौन सा बोर्ड था आपका, वो आपसे पूछेगा। तो सबसे पहले आपसे बोर्ड पूछेगा कि एजुकेशन बोर्ड आपका कौन सा था, आपने सीबीएसई से पढ़ाई की है या फिर कोई अपने स्टेट बोर्ड से आपने पढ़ाई की होगी, वहाँ का आप इसमें भरेंगे, ठीक। उसके बाद उसमें कितना रोल नंबर था आपका, क्या रोल नंबर था, वो रोल नंबर भरेंगे, उस रोल नंबर को आप वेरीफाई करेंगे। इलेवेंथ नंबर पे जो कॉलम मिलेगा आपको, वहाँ पर आप भरेंगे कि कौन से ईयर में आपने टेंथ पास किया है। जो भी आपके पास सर्टिफिकेट है आपके टेंथ का, वो कौन से ईयर का है, वो आपको इसमें भरना है। तो आई होप कि ये स्लाइडर आपको वन से लेकर जहाँ पर हमने क्या शुरू किया था, आधार कार्ड है आपके पास, वहाँ से लेकर ग्यारहवें नंबर तक आपको क्लियर हो गया होगा, करेक्ट। अब आगे बढ़ते हैं। आगे जब आप बढ़ेंगे, जब आप इतनी डिटेल्स अपनी भर देंगे तो आपको जो पूछेगा ट्वेल्थ नंबर पे कि आपके highest level of education qualification क्या है। Highest number of number of education qualification मतलब आपने ग्रेजुएशन किया है, फिर क्या पोस्ट ग्रेजुएशन किया है, उसके बाद आपने और क्या क्या किया है, वो आपको यहाँ पर भरना है सेलेक्ट करके उसी को आपको फिर वेरीफाई करना है। अगर आपने ग्रेजुएशन किया है तो आप जैसे ही आप ये सेलेक्ट का बटन दबाएंगे, यहाँ पर आपको एक नया नीचे स्लाइडर खुल जाएगा, वहाँ पर आपको ग्रेजुएट, पोस्ट ग्रेजुएट ये दिखाएगा, वहाँ पर आपको उसमें भरना है। ठीक है, फिर आपको अपना मोबाइल नंबर भरना है और अपना ईमेल आईडी भरना है। ठीक है, आप जो भी मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी भरेंगे उसमें आपको एक ओटीपी आएगा दोनों में, दोनों में यानी कि मोबाइल नंबर पे भी और ईमेल आईडी पर भी आपका ओटीपी जनरेट होकर के आएगा। ठीक है, अब जैसे ही आप यहाँ पर ये पूरा कर लेंगे तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे सेव एंड नेक्स्ट पे, और जैसे ही आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो अगला आपका जो डिटेल आएगा वो आएगा इस टाइप का कुछ आपका पेज आएगा, यहाँ पर आपको आपका Registration नंबर मिल जाएगा। करेक्ट। अब आपको जो Registration नंबर मिलेगा, आप उस Registration नंबर को और ये वन टाइम पासवर्ड जो आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी में भेजा गया है, आपको देखिए वन टाइम पासवर्ड मिलेगा जो आपकी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पर भेजा गया होगा। आप यहाँ पर कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। आप इस वाले पेज का मेरे हिसाब से आप स्क्रीनशॉट लेकर के रख लीजिएगा, ये आपको फ्यूचर में कभी भी काम आ सकता है। ठीक है, जैसे ही आप कंटिन्यू में दबाएंगे, कंटिन्यू बटन आपको दबाते ही फिर से आप सेम होम पेज पे पहुंच जाएंगे जहां पर आपने स्टार्ट किया था। जब आपने स्टार्ट किया होगा तो यहाँ पर लॉगिन या फिर रजिस्टर का ऑप्शन आपको आ रहा था, तो आपने रजिस्टर किया था। अब आपके पास एक Registration नंबर है, जो भी आपको Registration नंबर मिलेगा वो आप यहाँ पे भरेंगे, और ये जो पासवर्ड होगा, पासवर्ड आपके मोबाइल नंबर या फिर आपके ईमेल आईडी में आ चुका होगा, उस पासवर्ड को आपको यहाँ पर भरना है। क्लियर? मैं आपको जो बताया अभी, ये जो Registration नंबर आपको दिया जाएगा वही Registration नंबर आप यहाँ पर भरेंगे, और वो यहाँ पर आपको जो पासवर्ड आएगा आपके फ़ोन नंबर पर, जो आपके मोबाइल नंबर आपने दिया होगा या फिर आपने ईमेल दिया होगा, उसमें आपका पासवर्ड आया होगा, वो आप यहाँ पर भरेंगे। आई होप आपको ये वाला पेज पूरा क्लियर हो गया होगा जो हमने पॉइंट्स डिस्कस किए। अब आगे क्या होगा, आगे जैसे ही आप पासवर्ड भर डाल देंगे तो एक नया पेज खुलेगा जिसको बोलते हैं पासवर्ड क्रिएशन पेज। जैसे ही आप पासवर्ड क्रिएशन पेज पे आएंगे तो आपको नया पासवर्ड सेट करने के लिए कहेगा। अब जो आपका पासवर्ड आया था वो आपका यूज़ नहीं होगा, आगे आपको एक नया पासवर्ड अपने हिसाब से क्रिएट करना है। तो जो पासवर्ड आया हो, आया था आपको वो एक बार ओल्ड पासवर्ड में डालना पड़ेगा और फिर आपको नया पासवर्ड यहाँ पर अपना जो भी बनाना है आप उस हिसाब से बना सकते हैं। नीचे कुछ क्राइटेरिया लिखे हैं कि आपको किस हिसाब से पासवर्ड बनाना है, आप उस हिसाब से पासवर्ड अपने बना सकते हैं कि पासवर्ड में 8 कैरेक्टर्स होने चाहिए, एक अपर केस लेटर होना चाहिए। अपर केस लेटर यानी मान लीजिए आपका कुछ नाम है, आपका नाम मान लेते हैं अखिल है, ठीक है, तो अखिल ऐसे लिखाएगा तो जो ये एक कैपिटल है ये एक अपर केस लेटर हो गया। तो आपके जो भी पासवर्ड है उसमें एक अपर केस लेटर होना चाहिए, लोअर केस तो आपने लिखा ही है आगे, एक लोअर केस लेटर होना चाहिए, ठीक है, एक कोई भी नंबर होना चाहिए। यहाँ पर आप कर सकते हैं एट द रेट वन, ठीक है। अब एट द रेट मैंने क्यों लगाया कि एक, एक और क्राइटेरिया लिखा है कि उसमें एक स्पेशल क्राइटेरिया, स्पेशल कैरेक्टर भी होना चाहिए। तो आप कुछ भी यहाँ पर ऐसा बना सकते हैं, लेकिन ये आपको याद रखना है कि एक अपर केस लेटर, एक लोअर केस लेटर, एक स्पेशल कैरेक्टर और एक नंबर उसमें कम से कम होना चाहिए, ठीक। अब क्या पता आप आगे इस पासवर्ड को भूल जाएं तो इसीलिए आपको यहाँ पर एक सिक्योरिटी क्वेश्चन देगा। आप उस सिक्योरिटी क्वेश्चन को सेलेक्ट कर सकते हैं। कहाँ से सेलेक्ट करेंगे, जैसे सिक्योरिटी क्वेश्चन नंबर वन, यहाँ से आप इस स्लाइडर को दबाएंगे तो एक बहुत सारे क्वेश्चन की उनके पास लिस्ट है, वो क्वेश्चन को आपको सेलेक्ट करना है। जैसे इसमें रहेगा आपके पेट का नाम क्या था, पहले पेट का नाम क्या था, आपका पहले ये क्या था, वो क्या था, ये सब, आपकी फेवरेट बुक कौन सी है, ये सब आपको रहेगा। उसके बाद आपको यहाँ पर उसका आंसर लिखना है। तो जब भी आप पासवर्ड भूल जाएंगे अपना इन केस, तो ये सिक्योरिटी क्वेश्चन आपसे पूछेगा और आपको वही आंसर यहाँ पर डालना पड़ेगा। तो इस हिसाब से आपको तीन से चार सिक्योरिटी क्वेश्चंस के आंसर आपको डालने पड़ेंगे। आप वो सारे यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं हर सिक्योरिटी, सिक्योरिटी क्वेश्चन को, और उसके बाद आपको उनके आंसर्स यहाँ पे डालने हैं जो आपको हमेशा याद रखने हैं। जो भी सिक्योरिटी क्वेश्चंस और आंसर्स आप डालेंगे, इस पेज का आप एक और स्क्रीनशॉट लेकर के रख लेंगे, जिससे क्या होगा, आगे कभी भी आपको आवश्यकता पड़ेगी तो आप उसको देख सकते हैं, ठीक है। फिर आप यहाँ से सेव एंड नेक्स्ट में क्लिक कर देंगे, ठीक। आई होप यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। जैसे ही आप पासवर्ड क्रिएशन हो जाएगा आपका, पासवर्ड क्रिएशन के बाद आपको फिर से वो इस पेज में भेज देगा जहाँ पर आपको फिर से अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड डालना पड़ेगा। अब आपको जो आपने नया पासवर्ड क्रिएट किया है उसको जब आप डालेंगे तो आपका एक पेज खुल जाएगा। कौन सा पेज खुल जाएगा? SSC का जितना भी आपका नोटिफिकेशन वहाँ पे आया होगा वो पेज आपका खुल जाएगा। अब जो हमारे केस में है, जो आज एक नोटिफिकेशन आया है चार तारीख को, यानी कि जो नोटिफिकेशन आया है वो आपको उसमें दिखा देगा, ठीक। कैसे दिखाएगा अगले स्लाइडर में हम देखते हैं। इस प्रकार से जैसे ही आप खोलेंगे आपको एडिशनल पेज, अच्छा पहले आपको एडिशनल डिटेल आपकी डालनी पड़ेगी। एडिशनल डिटेल में आप क्या डालेंगे, तो आपकी कैटेगरी क्या है सबसे पहले आपको डालना पड़ेगा। आपकी कैटेगरी क्या है, आप अनरिजर्व्ड हैं, ओबीसी हैं, एससी हैं, एसटी हैं, वो आपको कैटेगरी डालना है, उसको वेरीफाई करना है, ठीक। आपकी कैटेगरी आपको अगेन यहाँ पर आप स्लाइडर क्लिक करेंगे तो आपको मिल जाएगी, ठीक है। आपकी नेशनैलिटी क्या है, आप कौन से नेशन के हैं। अगर उसके बाद आप इंडिया से नहीं है, इन केस आपकी नेशनैलिटी जो है वो इंडिया नहीं है, नेपाल है, भूटान है, तो उसके बाद आपको नीचे कुछ डिटेल्स अपनी डालनी पड़ेगी अगर आप कोई दूसरे नेशन से है तो, ठीक है। उसके बाद आपको एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ डालनी पड़ेगी, visible identification mark. Visible identification mark यानी कि आपके चेहरे पे कोई तिल है, आपके हाथ में कोई तिल है, या फिर कोई स्कार है, या फिर कोई बर्थ मार्क है, जिससे आपको पहचानने में सरलता हो, ये सब चीज़ें आपको डालना पड़ेगा, ठीक। एक आपको कोई भी विजिबल एंड आइडेंटिफिकेशन मार्क डालना है, ठीक है। जैसे अगर आपके चेहरे पे तिल है तो आप यहाँ पर क्या लिखेंगे, मोल ऑन, अगर राइट साइड पे है तो राइट चीक, ठीक है, लेफ्ट पे है तो लेफ्ट पे, कोई स्कार है, कोई बर्थ मार्क है तो वो आप यहाँ पर डालेंगे, ठीक है। हेड पे है आपके मोल, कुछ भी है। अब आगे बढ़ते हैं हम। आगे फिफ्थ नंबर पे आपका पूछेगा कि क्या आप पर्सन जो कि पर्सन विद डिसेबिलिटी बोलते हैं, बेंचमार्क डिसेबिलिटी, अभी नया वर्ड इन्होंने ऐड कर दिया है। बेंचमार्क डिसेबिलिटी क्या होती है कि आप आ, को पार्शियली आप देख पा रहे हैं, नहीं देख पा रहे हैं, कुछ भी डिसेबिलिटी आपको कान से है, आपकी किसी बॉडी पार्ट से कोई डिसेबिलिटी है तो आप यहाँ पर येस और नो भर सकते हैं। वैसे तो आ, आपको अगर नहीं है तो आप नो भरेंगे, अगर है तो आपको फिर आपको यहाँ पर आपको देना पड़ेगा कि क्या-क्या आपकी डिसेबिलिटी है। यहाँ से आप उसको सेलेक्ट करेंगे, नीचे एक स्लाइडर खुलेगा, ये आपको अलग-अलग डिसेबिलिटी के उसने दे रखे हैं, जो भी क्राइटेरिया उसमें आप मीट करते हैं वो आपको यहाँ पर भरना पड़ेगा। नेक्स्ट आपको सिक्स नंबर पे जाके अपना एड्रेस भरना है, जो आपका परमानेंट एड्रेस है वो आपको यहाँ पर भरना है। यहाँ पर आप अपना एड्रेस भरेंगे, किस स्टेट से आते हैं, क्या डिस्ट्रिक्ट है, क्या पिन कोड है। जैसे ही आप ये चार चीज़ें भर देंगे, वैसे ही आपको अगला सातवें पॉइंट पे पूछेगा क्या ये आपका परमानेंट एड्रेस है, तो अगर है तो आप येस करेंगे। जैसे ही आप येस में क्लिक करते हैं तो ये चारों अपने आप भरा जाएंगे, जो कि ऊपर भराया हुआ था सेम चीज़ अपने आप नीचे आ जाएगा, तो आपको दोबारा इसको नहीं भरना है, ठीक है। और लेकिन अगर आपका परमानेंट एड्रेस कुछ और है और अभी आप कहीं और रह रहे हैं तो आपको ऊपर अलग भरना है यहाँ पर और नीचे अलग भरना है, ठीक। आप इसको सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। जैसे ही आप, मैं आ, ये स्लाइडर आपको क्लियर हो गया होगा ये मान के चल रहा हूँ। जैसे ही आप इसको सेव एंड नेक्स्ट करेंगे आपको एक डिक्लेरेशन का कॉलम देगा। डिक्लेरेशन में क्या है कि आपको ये चीज़ डिक्लेयर करना है कि हाँ भाई जो हमने भरा है वो सही है, जो हम जानते थे जितना हमने होशो हवास में पूरा भरा है वो ये सारी चीज़ें मेरे नॉलेज और मेरे विवेक के साथ सही है, ठीक है। वहाँ से आप इसको डिक्लेयर कर देंगे, ठीक। सिर्फ आपको इतना ही करना है। उसके बाद आप जैसे ही अपना लॉगिन करेंगे आपको एक नया पेज खुलेगा।
जहाँ पर आपको अब अपना पर्सनल डिटेल भरना पड़ेगा। जो आपका फॉर्म आ गया है वो फॉर्म को अब आपको पर्सनल डिटेल अपना डालना पड़ेगा। ठीक, ये application form खुल जाएगा। फिर से आपको कैंडिडेट नेम, फिर अपना फादर का नेम, मदर का नेम, डेट ऑफ बर्थ, ये सारी चीज़ें आपको डालनी पड़ेगी। ठीक, आपको इसमें एक सिक्स नंबर पे डालना है कि एज ऑफ one eight two thousand twenty three, जैसे एक एग्जाम्पल के लिए इसने लिख दिया है। ठीक है, तो जब वो आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा, आप उसके लिए कोई भी ऐप डाउनलोड कर लो अपने फ़ोन में, वहाँ से आपको दिख जाएगा कि आपको सिर्फ अपना उसमें अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है और फिर वो दिखा देगा कि आज की डेट तक आपको कितना एज है। आपको जेंडर डालना है अपना, आपका जेंडर क्या है, कैटेगरी डालना है unreserved, O B C, S T, S C, क्या आप पर्सन विद डिसेबिलिटी है ये डालना है, अगर हैं तो फिर क्या डिसेबिलिटी है वो डालना है, नेशनैलिटी क्या है आपकी वो डालना है, फिर से आइडेंटिफिकेशन मार्क, सेम चीज़ मतलब जो हमने अभी पिछले बार भरा है वो सब भरना है कि टेंथ में आपका रोल नंबर क्या था और उसका उसके बाद आपको कौन से ईयर में आपने टेंथ पास किया था, आपका परमानेंट एड्रेस क्या है, डिस्ट्रिक्ट को और पिन कोड, स्टेट, ये सब आपको भरना पड़ेगा। फिर परमानेंट एड्रेस भरना पड़ेगा। उसके बाद आपको सिक्सटीन नंबर पे अपना ईमेल और फ़ोन नंबर भरना पड़ेगा। ठीक है, उसके बाद आप यहाँ पर जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आपको एक नया पेज देखने को मिलेगा जहाँ पर आपको अपना एजुकेशन डिटेल डालना पड़ेगा। अब सेम चीज़ जो हमने पहले भरी थी ना, जब हम अपना वन टाइम Registration कर रहे थे, वही आपको यहाँ पर करना है। आपका हाईएस्ट क्वालिफिकेशन क्या है, आप ग्रेजुएशन किए हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन किए हैं, पीएचडी किए हैं, क्या किए हैं वो यहाँ पर आपको भरना है। ठीक है, उसके बाद आपको क्या है कि डिटेल्स अपना क्वालिफाइंग एजुकेशन का जो भी डिटेल है वो यहाँ पर आपको देना है। यहाँ पर से आप सेलेक्ट करेंगे तो नीचे स्लाइडर खुल जाएगा। ठीक, जो भी आपने यहाँ पर हाईएस्ट डिग्री दी होगी, मान लीजिए आपने दे दिया है पोस्ट ग्रेजुएशन, तो यहाँ पर आप ट्वेंटी नंबर पे आएंगे तो यहाँ पर आपको पोस्ट ग्रेजुएशन सेलेक्ट करना पड़ेगा। आपका क्या स्टेटस है, स्टेटस यानी कि अभी चल रहा है, क्या आप अभी पोस्ट ग्रेजुएशन परस्यूइंग है या फिर हो चुका है, हो चुका है तो कौन से ईयर में पास हुआ है, ठीक है, कौन से बोर्ड से या यूनिवर्सिटी से है, ठीक, आपने पोस्ट ग्रेजुएशन अगर किया हुआ है तो कोई ना कोई यूनिवर्सिटी से होगा, ठीक है, कौन से स्टेट की थी वो यूनिवर्सिटी, क्या नाम था उस यूनिवर्सिटी का, आपका रोल नंबर क्या था, उसमें आपका परसेंटेज कितना आया, अगर परसेंटेज नहीं तो सीजीपीए कितना आया, ये आपको यहाँ पर अपने डिटेल्स भरने पड़ेंगे। जब आप ये सारी डिटेल्स भर लेंगे तो आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आपको एक नया पेज खुलेगा, ex serviceman status. Ex serviceman status में आप अगर कोई एक्स सर्विसमैन हैं तो आप यहाँ पर येस डालेंगे, अगर नहीं है तो नहीं डाल देंगे। अगर आप नो में डालते हैं तो ये पूरी चीज़ आपके लिए अपने आप बंद हो जाएगी। अगर आप येस डालते हैं तो फिर आपको क्या आपने कभी आर्म फोर्स ज्वाइन की, क्या कोई पुलिस में थे आप, क्या कहीं पर थे और थे तो कब से कब तक थे, तो आपको डेट ऑफ ज्वाइनिंग सब कुछ देना पड़ेगा यहाँ पर। लेकिन अगर आप नहीं थे तो आप सीधा नो डालेंगे तो ये पूरा स्लाइडर आपके लिए पूरा पूरा ये बंद हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ने पे आपको जो मिलेगा कि इस एग्ज़ाम के लिए आपका रिक्वायरमेंट क्या क्या है। सबसे पहले आपको सेलेक्ट करना है कौन सा आप एग्जामिनेशन सेंटर सेलेक्ट करना चाहते हैं। आपको पहला प्रेफरेंस, दूसरा प्रेफरेंस, तीसरा प्रेफरेंस, तीन प्रेफरेंस में आपको दे देना है, ठीक है। जैसे ही आप ये दे देंगे आपको पहला प्रेफरेंस आप अगर मान लीजिए दिल्ली से ही हैं तो आपको पूछ लेगा कि आप कहाँ पर देना चाहते हैं एग्ज़ाम। आप थ्रू आउट ये पूरा कंट्री उसने जो पीडीएफ है जो आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा, वहाँ पर आप सेलेक्ट देख सकते हैं कि कौन कौन सा एग्ज़ाम सेंटर पूरे इंडिया में अलॉट किया गया है SSC के द्वारा, ठीक है। आपके स्टेट में भी एग्ज़ाम सेंटर अलॉट किया गया है, तो डरने की कोई बात नहीं है। ऐसा नहीं है कि आपको दिल्ली आना पड़ेगा एग्ज़ाम देने के लिए या फिर ऐसा कुछ, ठीक है। अब उसके बाद क्या है कि अगर आप ओबीसी से हैं, क्रीमी लेयर से हैं, जो भी है आपका दिल्ली से हैं आप, ये सब आपको येस नो ये सब भरना पड़ेगा आपको, ठीक है। क्या आप कभी एनसीसी में कैडेट रहे हैं, नेशनल कैडेट कॉर्प्स में, क्या आप कभी उसका सर्टिफिकेट आपके पास होगा? अगर है तो आप उसको, ये दो बार एक ही चीज़ को पूछता है, उसको वेरीफाई करने के लिए बोलता है, ठीक है। तो किस टाइप का एनसीसी क्या आपके पास सर्टिफिकेट है उसको कंफर्म करना है आपको, ये आपको एक पूछा है। जब आप इतना भर लेंगे तो आप फिर से सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। जैसे ही आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको आपका डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए बोलेगा। आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, क्या डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, यहाँ पर एक चीज़ है जहाँ पर आपको अपनी लाइव फ़ोटो अपडेट करना है। तो आप ध्यान रखिएगा, अगर आप फ़ोन से भी भर रहे हैं, अगर आप फ़ोन से भर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, आपके फ्रंट कैमरा से क्लिक हो जाएगी फ़ोटो। अगर आप लैपटॉप से भर रहे हैं तो आपके लैपटॉप में कैमरा होगा, उसमें से क्लिक हो जाएगी फ़ोटो। लेकिन अगर आप कंप्यूटर से भर रहे हैं तो आपको एक वेबकैम का जुगाड़ करना पड़ेगा, ठीक है। या तो फिर आप ऐसा करिए कि यहाँ तक आपने सेव कर दिया है फॉर्म को कंप्यूटर में भरते हुए, आप आ जाइए अपने फ़ोन पे, अपना रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड डालिए, फ़ोन पे खोल लीजिए और अपनी फ़ोटो वहाँ से क्लिक कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद क्या है, आप यहाँ पर से अपना सिग्नेचर भी अपलोड करना पड़ेगा आपको, ठीक। जैसी आपकी फ़ोटो हो जाएगी आपको एक सिग्नेचर अपलोड करना पड़ेगा। फिर से आप सेव एंड नेक्स्ट में क्लिक करेंगे। जैसे ही आप सेव एंड नेक्स्ट में क्लिक करेंगे आपको इस टाइप का एक फॉर्म मिल जाएगा। अभी तो ये खाली है, ठीक। यहाँ पर जब आप सेव एंड नेक्स्ट में क्लिक कर देंगे पूरा तो आपको यहाँ पर आपका नाम देखने को मिलेगा। जो भी आपने जो जो भी डिटेल्स भरी हैं वो सब आपको यहाँ पर ऊपर से नीचे तक देखने के लिए मिल जाएंगी, ठीक है। जैसे ही आप इन सबको वेरीफाई कर लेंगे, वेरिफिकेशन के बाद आपको पूछेगा, ये पूरा आपको डिटेल मिलेगी जो भी आपने भरी है इस प्रकार से, ठीक है। जो आपने हमने अभी सिक्सटीन सेवनटीन पूरे पॉइंट्स देखे थे ना, वो सब आपको यहाँ मिल जाएगा।
जो भी एग्ज़ाम रिक्वायरमेंट आपने भरा है, ठीक। जैसे ही आप फॉर्म भर लेंगे तो आपसे पूछेगा डिक्लेरेशन, ठीक। डिक्लेरेशन में आपने करना है कि हाँ भाई ठीक है, इसमें तीन चार पॉइंट्स है, उसको आप पढ़ लीजिएगा। पढ़ने के बाद में आपको उसमें I agree पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप I agree में क्लिक करेंगे तो आपको फिर से सेव एंड नेक्स्ट का ऑप्शन देगा। सेव एंड नेक्स्ट करेंगे तो आपका फॉर्म जो है वो यहाँ पर सबमिट हो जाएगा। अब आप ध्यान रखेंगे कि SSC की तरफ से ये एक स्पेसिमेन फ़ोटो दी गई है, इस टाइप की फ़ोटो ही आपके लिए एक्सेप्टेबल होगी, जो ये फ़ोटो है। उन्होंने कई सारी फ़ोटोज़ और दी है कि ये extra colour photo, too close photo, white है विथ हैट एंड कैप, ये टू डार्क ऐसे गॉगल्स के साथ, ऐसे टाइप की फ़ोटो आपको नहीं लेना है। उल्टी फ़ोटो नहीं लेना है, ठीक है। कोई बाहर आप घूम रहे हो ऐसा करके नहीं लेना है, ठीक है। ऐसी फ़ोटोज़ आपकी नहीं चलेंगी, ऐसी फ़ोटोज़ आपकी नहीं चलेंगी। कैसी फ़ोटो चलेगी, SSC की तरफ से दिया गया है, इस टाइप की फ़ोटो आपको वहाँ पर अपलोड करनी है, ठीक है। तो ये कंप्लीट डिटेल था। आपको कोई और डिटेल चाहिए हो इसके बारे में तो आप हमारे telegram ग्रुप में जा सकते हैं, वहाँ पर आपको पूरा पीडीएफ मिल जाएगा। अगर वहाँ से भी आपको सन, आ, कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट में बता सकते हैं, आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको वहाँ पर आपके पूरे डाउट्स इसके बारे में क्लियर कर दूंगा। और अगर आपको डिटेल्ड में जानना है कि इसका सिलेबस क्या है, क्या-क्या पूछेगा, क्या-क्या आएगा और कैसे उसकी तैयारी करना है, तो वो सब कुछ मैं आपको बता दूंगा। आप अगर वो डिटेल्ड वीडियो चाहते हैं तो आप मुझे ये इन्हीं प्लेटफॉर्म्स पे मैसेज कर सकते हैं। Okay, keep learning and all the best for exams. Thank you.